फ्रेंड्स, Plastic एक ऐसा मटेरियल है जो किसी भी केमिकल से बायोडिग्रेड नहीं हो पाता है। आज हम लोग एक ऐसा केमिकल सॉल्यूशन बनाएंगे जिससे Plastic भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसके लिए हम लोग हाईली कंसंट्रेटेड एसिड और हाईली कंसंट्रेटेड ऑक्सीडाइजर का यूज करके piranha solution बनाएंगे। तो चलिए experiment शुरू करते हैं।
इसके लिए सल्फ्यूरिक एसिड लेंगे, हाइड्रोजन पेरोक्साइड लेंगे थर्टी परसेंट कंसंट्रेशन वाला। चलिए सॉल्यूशन तैयार करना शुरू करते हैं। सबसे पहले सल्फ्यूरिक एसिड डाल लेंगे, इतना काफी रहेगा। फ्रेंड्स, यह केमिकल बहुत ही खतरनाक होता है। चलिए देखते हैं यह कितना खतरनाक होता है। इसमें हम एक अंगूर का छोटा सा टुकड़ा डालेंगे और देखते हैं इसका क्या होता है। ये रहा एक छोटा सा अंगूर का टुकड़ा। अब इसमें हम डालते हैं, देखिए इसका क्या होता है। ओह my God, देखिए
इसको तो बहुत ही तेजी से मेल्ट कर दे रहा है। वो अंगूर का तो पता ही नहीं चला कहाँ गया। <laughs>
फ्रेंड्स, देखा आपने, अंगूर का तो पता ही नहीं चल रहा है क्या हुआ। पहले तो थोड़ा सा ये काला हुआ सॉल्यूशन, लेकिन बाद में ये फिर से क्लियर हो गया पहले के जैसा। इसमें इसका थोड़ा सा कोई भी अंश नहीं बच पाया है। चलिए अब piranha solution में इस पॉलिथीन बैग को डाल के देखते हैं क्या होता है इसका।
वो उसको मेल्ट कर दे रहा है।
ओह, ये मैं
इसके ऊपर वाले सतह पर ही मेल्ट कर जा रहा है, नीचे जा भी नहीं रहा है। <laughs>
ओह देख सकते हैं ये पूरा तरह से मेल्ट हो गया इसमें।
Plastic कैसे दिख रहा है। <laughs>
चलिए अब इस बॉटल को इसमें डाल के देखते हैं अब इसका क्या होता है। ये मेल्ट करता है, जल जाता है, क्या होता है इसके साथ, चलिए देखते हैं।
मेल्ट। <laughs>
ओ, ये मेल्ट करना शुरू हो गया इस। ओ देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इसका पेंदी कैसे मेल्ट हुआ है।
वो ये
ये लग रहा है जल गया है ये। वो वो सेफ्टी के साथ सॉल्यूशन को देख सकते हैं आप, पीला हो चुका है सॉल्यूशन।
और बोतल का तो कुछ <laughs>
बोतल तो अजब टाइप से दिख रहा है ये। ओ, इसमें से गिर रहा है कुछ।
उजला कलर का।
मेल्ट होके उजला उजला कलर का कुछ गिर रहा है।
यह तो
फ्रेंड्स देख सकते हैं इस बोतल का क्या हाल हुआ है, बहुत ही डेंजरस केमिकल है।
इसे आप घर पर तो दोहराने का प्रयास बिल्कुल भी मत कीजिएगा। फ्रेंड्स, यह तरीका बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। इससे तो Plastic मेल्ट हो जा रहा है, लेकिन इस तरीके से हम लोग Plastic को मेल्ट नहीं कर सकते हैं।
फ्यूचर में इस तरह का कुछ बन सकता है जिससे हम Plastic को बायोडिग्रेड कर सकें।
वीडियो को लाइक कर दीजिए।
चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।